प्रित्यों से समंदी छेत्रफल का एक्सरसाइज 12.2 सॉल्ट करने जा रहा है व्रित्यों से समंदी छेत्रफल में आपकों आलू है कि ब्रित्य का छेत्रफल बराबर बुटा है ब्रित्यों से समंदी ब्रित्यों इक शेत्रफल बराबर दूसरा होता है 3G खंड का च्छेत्रफल 3G खंड का च्छेत्रफल यह बराबर होता है थीटा बाई 360 पाई आग इस्वार लग ब्रित खंड का चित्रखल लग ब्रित खंड का चित्रखल यह बराबर होता है आपको देखो अभी समझा रहे हैं इसको पहले नूर के दिजिएगा फाई आग इस्वार माइनस लग ब्रित खंड का चित्रखल यह बराबर होता है त्री खंड का चित्रखल यह बराबर होता है और चाप की नंबाई यह इस्वार को होता है 3 by 60 2 by r 4 की नंबाई बराबर यह इस इपल टो थीटा by 360 2 by r तब यूजिव इस इन सुत्रों का प्रियोग करके हम जो ए इस एक्सरसाइज को सॉल्ट करने जा रहे हैं अब आप देखोगे कि लग बृत खंड किसको कहते हैं जेर्ग बृत खंड किसको कहते हैं तरजे खंड किसको कहते हैं तो मानले सपोद है यह आप खंड है तो बृत में जो हैं अगर कोई यहां से जीवा खीच भी जाती है तो यह बृत को यह जीवा क्या करती है ब्रित को दो भागों में बाट देती है तो जो छोटा खंड होता है इस छोटा खंड ही बड़ा खंड है ते इस छोटी वाली खंड को हम जए लग ब्रित खंड या माइनर सेक्टर होते हैं इसको क्या होते हैं माइनर सेक्टर लग ब्रित खंड और जो इस बड़ होता है इसको मेजर मेजर सेक्टरब होते हैं दित बृत खंड जब कोई भी एक चाप जब दूसरा दिखेंगी एक बृत हैं बृत का एक भाग जोता है एक तब भाग एक चाप करनाता है यह चाप जे जब एक खेंदर पर कोई ओड बनाते हैं तो इस भाग को हम कहते हैं तृज्जे खंड इसको कहते हैं तृज्जे खंड कहते हैं ठीक है और अगर इसमें अगर यह जीवा खेंदे जाती है तो यह त्रभूस हो जाता है और यह छोटा खंड यह बज़ता है यह बड़ा खंड बज़ता है तो इसको हम लग बृत्त खंड कहते हैं और बड़े बृत्त खंड को जहें बृत्त खंड यह मेजन के सिटर कहते हैं अब हम फ्लो इस सुत्रों का फ्रोग करते भी हम लोग कोस्टन को साथ करने जा रहे हैं आप रेकेंगे कोस्टन नमबर वन तिकी पहला कोस्टन यह हुआ है करें 6 cm त्रिज्या वाली ही इस ब्रित की त्रिज्य खंड का चेकल याद कीजी जिसका और 60 है अब रेकेंगे को कुस्टन नमबर वन सुल्यूशन यह हैं क्या कैची दिया हुआ है 6 cm त्रिज्या दिया हुआ है त्रिज्या को त्रिज्या करते है रेडियस 6 cm और क्या दिया है कोड दे रहा है 60 अंसर वो उनको थीटा से निरूपित करते हैं तो थीटा एक्वल है 60 तो करें इसके त्रिज्या खंड का चेकल याद कीजे तो थीटा खंड का चेकल याद के लिएक है अगे हमने आपको फार्मूला बताया है कि थीटा पाइ 360 पाइ 4 इसकोर्ट तो आप यहाँ पर लिखोंगे कि अतर तुरिजे घंड का चत्रफल पराबर खीटा पाई 360 पाई आर इसका है तो यहाँ खीटा के अस्थान परज़ आप इसकी रखेंगे 60 by 360 पाई की वैयू रखेंगे 22 by 7 और आर की वैयू कि पितना है 6 into 6 आर इसका है 6 into 6 0 से 0 केंसिल हो जाएगा 6 चा 36 इस 6 से आपे 6 केंसिल करनेंगे तो क्या बचा 6 2 0 12 उरो करेंगे 6 2 0 12 आर हमान 30, 132 पाई सेंटी ए- यह हवो क्या आप्ना स्क्वाय सेंटीर नीडर है । आप इसको रैइट कर सकते हो कि 132 पाई सेंटीर स्क्वाय सेंटीर मीटर या इसको बिस्टार कर सकते है तो 132 पाई सेवे इसपाया सेंगे लीड़े इसके लसे आवंगो question number 2 देखेंगे question number 2 इए बृत की चतु थांस का छेतर पर बृत की चतु थांस देखेंगे लूट होता है बृत को यह एक्सिस से बाटीते हैं एक भाग गए इसका कहलाता है एक चतु थांस वन फोर्थ यह कोर्डेट एक और दस सकर अनि बृत का एक चौपाई भाग गए एक चतु थांस कहलाता है तो कहरा कि चतु थांस का छितफल ज्याद करना है जिसकी परेदी पे 22 cm जिया हुगा है तो according to question परेदी परेद का शुत्र क्या होता है 2 pi r तो 2 pi r की value दे रहा है 22 cm आपको क्या find करना है चतुर्थांस का छेत्रपर तो बृत का छेत्रपर केता होता है बृत का छेत्रपर होता है pi r square जब आपको चतुर्थांस का ज्याद करना होता है चौथाई भागा तो 1 by 4 कर देंगे ठीक है एक तिहाई भागा ज्याद करना होता है तो 1 by 3 कर देंगे आदे का ज्याद करना होता है तो 1 by 2 कर देंगे तो इससे से एडिक्यू कर दिया हुआ according to question तो आप जानते हूं, चतु थांस का छित्पर बराबर होता है, 1 by 4 pi r square, तो जब तक आपको जे r की value नहीं मालू होगी, तक आप इसका छित्पर कैसे ग्याब कर सकते हैं, तो सबसे पहले क्या करेंगे, जो परिद दिया हुआ, इससे हम r कमान निकालेंगे, देखे कैसे रखत थो गुड़े, pi कमान रखेंगे, 22 by 7, e2 r कमान निकालना है, is 22, तो r is equal to निकालेंगे, तो गुड़ा है, तो दा जायगता होगा, भाग में क्या होता है, कि हर जो होता है, अंस हो जाता है, तो जाका 22 e2 7, इसे भी उपच्छला गया, 2 e2 22 नीची है, तो 22 से 22 cancel हो जाएगा तो r की value आगे, 7 by 2 सेंटी नीची है, जब r निकल गया, तो आप यहाँ पर लिख सकतो, अतर चतुर्थांस का छेत्थल बराबर, चतुर्थांस का छेत्थल की बराबर होता है, 1 by 4, pi r is equal, 1 by 4, pi कमान, 22 by 7, और r कमान है, 7 by 2, into 7 by, 7 से 7 cancel, 2 से इसको cancel कर सकते हैं, 11, तब कटेगा निकले, 11, 7 जाएगा, 77, अब आए 4, 2 जाएग, यह हो गया, आपका इस्वायर सिंदी, यह एक चतुर्थांस का छेत्थल हो गया, 1 by 4, pi r square में, pi की value होती है, 22 by 7, आप रखेंगे, और आता जगा पर यह रखेंगे, 7 by 2, into 7 by 2, इस तर से, आप question number 2, आपका साथ गुआ, question number 3, question number 3, question number 3, question number 3 में दिया हुआ है, तो यह मिनट की सुई को क्या कर सकते है, radius कर सकते है, radius आपतर है, circle, इस ब्रित का जाएड यह radius होता है, तो इक और इन की question हम लिख सकते है, घड़ी की सुई की लंबाई, यह आर होता है की, तो आर इसे पर कितना दिया हुआ है, 14 cm, तो आप में आप लिखेंगे, 14 cm, और क्या दिया हुआ है, इस सुई द्वारा पांच मिनट में रचित छेत्रफल ग्याद करना है, तो आप जानते हो कि घड़ी को एक चक्कर पूरा लगाने में दे, उसको 7 मिनट में सुई द्वारा एक चकर पूरा होता है, तो आप इसको रायब कर सकते हो कि चुकि, 7 मिनट में सुई द्वारा किये गए चक्करों की संख्या, कितनी होगी, 1, ठीक है, तो यह एक चक्कर पूरा करती है, 7 मिनट में, तो एक मिनट में कितनी चक्कर पूरा करेगी, तो यह बैड़ा, 1 by 60, इसलिए कितनी मिनट में पूछ रहा है, 5 मिनट में, तो 5 मिनट में खिए चक्करों की संख्या लगा है, 5 by 6, ठीक है, तो आपको मालूम है थीटा की वैलू अभी आपको नहीं मालूम है, कि कितने अंस्का फॉन्ट बनाएगा, तो माल जी ये मीनट की सुई इस तरह से चलती है, तो पांच मीनट में कितनी दूरी ये तहर करेगी, इसको हमको निकालना होगा, तो आप जांके हो, पूरा बृत कि कितने अंस का फोन बनाता है? 360 अंस का, तो 360 अंस का फोन बनाने के लिए भियां परिकेंगे, कि 5 by 60 चक्कर में चक्करों में बनी ओड का मार, बनी ओड का मार, तो कितना हो जाएगा, पीटा इस इपल टू? 5 by 60 और इस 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 इसड़ा निया, तो जब तीसाथ थीटा भी बालू होगे, यहां कर लिखेंगी, कि आपको प्रेशन पूछ रहा है? सुनी द्वारा 5 मिनट में रचित छेत पृत निया दिए, तो लिखेंगे मांच मिनिट में रचित छेत्रथल बराबर कीटा by 360 पाई आर इसक्वाइड तो कीटा का मान आप रखेंगे 30 बटे 307 गुड़े 22 बटे 7 आप का मान रखेंगे कितना है आप 14 गुड़े 14 इसको बारब को काट देगे कितना है इसको कार जाएगा तो कितना है इसको कार देते हैं हम चार से तो आप कितना हो गाई बुड़ा कर दो एक दो से कार देते हैं दूछे फिर 12 और यह हो गया 11 फिर 7 दोनी 14 ति 11 दोनी 22 बारब यह फिर कर जाएगा ने की दूतियां इसको आर्मान लेगे उसके बारब प्रसमें है कि पांच मिनट में फिर्ट्ने चक्र करें दो आप जानते हो कि कि मिनिट की पूरी भी सख्काल लगाती एक स्भासी कि देया थे ब्रणा से gaz लाए एक की स supplier लगती है हुएppe सब्सक्राइब या करने। नमबर पोर फुस्य नमबर फोर 10 सिंटिम्टेट निज्या वाले वृत की पोई जिवात के नमबर एक संपोर अंतरित करती है यानि यहांपा कुछ समपोर में थीटा इसे पटो कनाये देता है संपोर का मतलब हो गया थीटा इसे पटो कनाये देती है 10 सेंटिम्टेट फिरेज्या है और इसे पटो 10 सिंटी मीट है तो प्रसमें कहरा है कि लग, बृत, घंड का छिखल रियात किजिए यहाँ आप लेखेंगे सहंगत लग ब्रित खंड का छिफ़र छिफ़र पराभर होता है धीटा पाई 360 पाई आर इसक्वार माइनस 1 बाई 2 आर इसक्वार साइन धीटा तो इस फार मुझे से आप धीटा कमांद क्या रखेंगे 90 बाई 360 काई कमांद दिया है तीन दसन लोग एक चार उतना है तीन दसन लोग एक चार और आ कमांद कितना दिया है 10 कि रखेंगे 10 दिया कि पाई 10 इंतो 10 माइस 1 गाई 2 तीन इंतो 10 इंटो 10 इस फैर हो किया और साहीन थीटा किरे पाउके रखेंगे साहीन नाई 5 अब करती ही देखेंगे इस तीनी 100 होजाएका 100 सिर बुडा करिए तीन सो कितना उजाएका माइनस 1 बाइ 2 इंकू 100 और साइन 90 कमा किता होता है? 1 इकट जाएगा 2 पची 10 पचास आगया यह नगदी चूब की कट गया 307 ती आपका आगया 314 पटे चार माइनस पचास इकम पचास यह हो गया 50 पटे आपके आदा है कर सकते हो? 1 इसका अलसियम ले लो तीओ जाएगा 314 माइनस एक चोपते चार 4 से 5 पटे चार पटे चार पची पीज़ 200 ती कितना आगया? 114 पटे 4 एक सो चौदा बटे कितना आगया? 4 अब इसको भाग दे देंगे तो आपका जह है तरा जाएगा? 114 में 4 से भाग दे दीगे 4 टूज़र 8 334 48 तर 32 तूरी में 0 लिसमा लगाएंगे 45 सा 20 28.5 एकवल 28.5 इसक्वार सेंटी मेंटर यह हो गया कि संगत लग ब्रित खंड का छित्थर दूसरा ही जातना है संगत देरिक ब्रित खंड का छित्थर दूसरा इसमें क्या क्यातना है देरिक ब्रित खंड का छित्थर ताप यहाँ आप रहिट करोगे कि देरिक ब्रित खंड का छित्थर तो देखे ये ब्रित को होता है पताय है अभी कि लग ब्रित खंड होता है दिर्ग ब्रित खंड होता है तो अगर इस लग ब्रित खंड का छित्फल निकल गया है तो अगर हम पूरे ब्रित के छेत्फल में से लग ब्रित खंड का छित्फल घटा दें तो ये दिर्ग ब्रित तो यह हो जाएगा आपका बृत्त का चत्ता पाई है डिसकों एसमें से माइनस कर दीचे लघ बृत्त कंडि का चत्ता इसका मान रिख दीजी पाई कमान दिया है 3.14 इटू आप कितना दिया है 10 10 इटू तो 10 अब माइनस कर देंगी इसका डिरेक्ली महा रख देंगी 28.5 इसको मुर्टिप्लाइ करती है कि 314-18.5 आप यहां पर 314.00 हो गया है इसमें से 28.5 को माइनस है तो 10-5 एक पर 5 यहां 13 उपर 13-8 5 यहां पर 10-2 एक न इह हो गया 285.5 इसको मुर्टिप्लाइ इस तरह से आपको कोशें बर 4 तक उन्य बिटाया है आप लगब्रिध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध और देर बर्टिप्लाइ चेपल यहां करनेंगे कोशें बर 1-2-4 आप पुरा करेंगे पुरा करके आपनी कॉपी जोह लाकर के के मंड़े को आप अपनी कॉपी पूरी करके चेक करें थैंक्यू